गरीबों को पी-एम आवास योजना के घर मिलते रहे इसके लिए यूपी में भाजपाज सरकार बहुत जरूरी है गरीबों को अच्छे अस्पतालों में पाँच लाख रुपिये तक के इलाज की मुप्त सुविधा मिलती रहे इसके लिए यूपी में भाजपाज सरकार बहुत जरूरी है छोटे किसानों के बैंक खाते में पी एम किसान योजना उसका पैसा सीधा उसके खाते में पहुत ता रहे इसके लिए भी यूपी में भाजपाज सरकार जरूरी है बाई और भेनों मैं इन दिनों देख रहा हूं कि कुछ गोर परिवारवादी लोग एक पुरी पार्टी परिवारवादी जनता से लगातार खोखले बाई देख किये जा रहे हैं वो इसी सोच पर चल रहे हैं क्योंकि उनको मालूम है कि उत्तरपदेश की जनता इनके पुराने कारनामों को याद करके फिर से कभी उनको गुसने देने वाली नहीं है उनके नसीब में सत्ता लिखी नहीं है उत्तरपदेश की जनता ने उनको नकार दिया है और इसलिए बड़ बोले वचन देना कुछ भी वचन देना हम ये करेंगे हम वो करेंगे उनका क्या जाता है आना तो है नहीं करना तो है नहीं बोलते जो आप मान के चलिए जब कोई बड़े बड़े बादे करता है ना तो समझ लेना वो खोकले ही होंगे गेर जिम्मेदार ही होंगे और इसलिए मेरे प्यारे भाईयों बेहनों इन लोगों के बहकावे में नहीं आएगा इन लोगों को जब आपने मोका दिया तो इन्होंने क्या किया ये कभी मत भुलिएगा आप याद करिए इन लोगों ने शहरों को 22 गंटे और गावों को 20 गंटे बिजली देने की बात कही थी ऐसे वादे किये थे लेकिन उन्होंने ऐसा पूरे उत्तर प्रदेश में नहीं किया उत्तर प्रदेश को अंधेरे में रखा और किया तो कहां किया अपने परिवार के जिले में किया परिवार वादी सोच बिजली में भी वही पर अटक गई मुझे फ़र नगर में जो हुआ वो तो कलंग था ही यहां सहारनपुर में जो कुछ हुआ था वो भी खौपनाख था था कि नहीं था याद है कि नहीं है राजनीतिक सवरक्षन में कैसे लोगों को निशाना बनाया जाता है सहारनपुर का दंगा इसका प्रमाण है मेरे भाईयों बेनों प्रमाण आप यह मत सोचना कि यह दंगावादी लोग सुधर गए हैं आप मत सोचना यह परिवार वादी सुधर गए हैं वो तो मोके की तलास में हैं मोका मिल जाए इसके इंतजार में हैं सहारनपुर के दंगों के बड़े गुनेगार को अब इन माफिया वादियों ने इस चुनाओं में अपना साथी बना लिया है और सिर्फ सहारनपुर की बात नहीं है पूरे पस्टिम यूपी में इन लोगों ने चुन चुन करके अपनादियों को मैदान में उता रहा है हालत तो ये है कि ये लोग अब राष्ट विरोधियों को अपना प्रस्तावक तक बना रहे है हाढ लोगों ये लोगों ये लोगों